हेलो बच्चों, स्वागत है आपका माइंडेड पे एक और बार फिर। और बच्चों आज हम लेने वाले हैं developments leading to the Bohr's model of atom. और बच्चों इस टॉपिक को मैं शुरू करूं उससे पहले कुछ कुछ बातें आपसे मैं कर लेता हूं। जैसे कि अभी हालांकि में जो है आपका सिलेबस रिड्यूस हुआ है, तो कौन कौन से टॉपिक हटे हैं, ये हुआ है, वो हुआ, ये सब मैंने आपको बता चुका हूँ। तो बच्चों जैसा कि जो हमारे सिलेबस से जो जो चीज़ें रिड्यूस हो गई हैं, तो बच्चों उन पे हम वीडियो ज़रूर बनाएंगे। हम ये वीडियो बनाएंगे इसलिए क्योंकि बच्चों आपके नॉलेज के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यदि आपको अपना बेस स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको उनको एक बार देखना होगा, भले ही आप उसके न्यूमेरिकल ना लगाओ, उसको इतना ज़्यादा वेटेज ना दो, लेकिन बच्चों आप एक बार उनको ज़रूर देखिएगा, एक बार ज़रूर पढ़िएगा, क्योंकि उनसे होगा ये कि आपकी जो Chemistry है बच्चों, आप एक कोई भी यदि चीज़ को छोड़ते हो तो आपको आगे चल के वो कहीं ना कहीं मिलती है और फिर आपको बहुत डाउट में वो डालती है। तो इसलिए आप उनको ज़रूर पढ़ना। इसलिए हमने जो है पिछले जो भी आपकी टॉपिक थे उन पर ज़रूर वीडियो बनाई है, लेकिन अभी के लिए हमने उनको अपलोड नहीं किया है। आप यदि कहोगे तो उनको बाद में हम अपलोड कर देंगे। और आज हम लेंगे बच्चों जो आपके सिलेबस में है वो है आपका developments leading to the Bohr's model of atom. और Bohr model of atom आपने क्लास टेंथ में पढ़ा था क्या होता है, और आपने जो है इस बार भी पढ़ोगे तो हम देखते हैं क्या है आपका Bohr मॉडल, क्या है क्या नहीं है। तो चलिए आज इस लेक्चर में Bohr मॉडल को जानते हैं। तो यहाँ पे लिखा है बच्चों की historically results observe from the studies of interactions of radiation with matter have provided immense information regarding the structure of atom and molecules. तो बच्चों इन्होंने बताया कि जिस तरह से हमने इतिहास में देखा या फिर जो भी ये एक्सपेरिमेंट हुए उससे हमने ये तो पता कर लिया था कि भाई एटम्स क्या हैं, मॉलिक्यूल्स क्या हैं, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो अब यहाँ पे आपको बात एक ये आती है कि फिर नील बोहर या जो हमारे बोहर्स थे उन्होंने मॉडल दिया क्यों? हमने इतना तो समझ लिया था यार कि हमारा atom क्या है या फिर atom में क्या क्या होता है, न्यूट्रॉन प्रोटॉन, तो फिर आप नील बोहर की ज़रूरत क्यों पड़ी वो ज़रा आप समझिए। तो इन्होंने लिखा है कि Niels Bohr utilise this result to improve upon the model proposed by Rutherford. तो भाई जो रदरफोर्ड ने मॉडल अपना बताया था उसी को नील बोहर ने और अच्छे से समझाया हमको और, और अच्छे से उसमें हमको कुछ कुछ बातें बताई जो कि आपको नीचे यहाँ पे लिखी गई हैं। तो two developments played a major role in the formulation of Bohr's model of atom these were. तो बच्चों दो ऐसी चीज़ें थी जिन्होंने Bohr मॉडल को बहुत ही इम्प्रोवाइज किया, और वो क्या क्या थी जरा मैं आपको बताता हूँ।
सबसे पहले इन्होंने लिखी है आपकी कि double character of electromagnetic radiation, which mean that radiation possesses both wave like and particle like properties. तो बच्चों यहाँ से आपकी असली chemistry की हो गई है शुरुआत। तो अब बिल्कुल अपनी जो है सीट बेल्ट कस लो, क्योंकि यहाँ से जो मैं आपको पढ़ाऊँगा और आगे तक जो आप इलेवन में पढ़ोगे वो आपका बिल्कुल एकदम मज़ा आ जाएगा आपको, क्योंकि यहाँ से आपकी chemistry स्टार्ट हुई है। Chapter 1 में जो आपने पढ़ा और Chapter 2 में भी जो अभी तक आप पढ़ते आ रहे थे वो सब एक बेसिक था, था जो आप पढ़ते आ रहे हो, लेकिन अब आपकी chemistry शुरुआत यहाँ से होती है। और यहाँ पे ये पॉइंट सबसे पहले देखिए क्या है ये पॉइंट और क्या हमसे बोलता है। तो डबल कैरेक्टर जो होता है electromagnetic radiation का, अब electromagnetic radiation क्या होती है वो ज़रा समझिए। तो बच्चों यहाँ पे पहले इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को तोड़ो पहले तो दो टुकड़ों में। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रिक भी हो और मैग्नेटिक भी हो, तो वो हमारा होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। ये तो आपको समझ आया। अब दूसरी चीज़ आती है radiation क्या आ गया ये। अब radiation मतलब ये होता है कि भाई कोई भी, जब कोई भी एक पार्टिकल्स जो होते हैं जब एक, एक स्ट्रेट लाइन में वो जाते हैं या एक रेस जो निकलती हैं, तो वो जब पाथ को फॉलो करती हैं तो उसमें कुछ ना कुछ एक radiation होती हैं, तो वो ही आपका radiation है। और यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation का ये मतलब है कि भाई radiation जो होगा उसके पास दोनों चीज़ें होंगी। क्या होंगी? वेव भी होगा वो और पार्टिकल ही भी होगा। अब वेव जो है आपने अभी तक पढ़ा नहीं होगा, आगे पढ़ोगे जो भी physics विजिक्स में, तो वेव जो होता है आपका क्या होता है आप जानते हो, उस तरह से ये दिख रही हैं आपको, ये वेव है कुछ इस तरीके से, ये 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 आपकी करके जाती हैं, इनको हम वेव बोलते हैं ना। तो ये जो इन्होंने बोला भाई कि radiation जो होता है उसमें वेव भी होती है और उसमें पार्टिकल्स भी होते हैं। पार्टिकल जैसे कि मैं आपसे बोलता हूँ उस कुछ टुकड़े से आपके इसमें होंगे, इस तरीके से आपका कुछ ना कुछ यहाँ से जा रहा होगा, तो वो तो हो गया पार्टिकल्स। और बाकी वो टुकड़े आपके कुछ इस तरीके से जाएंगे और पार्टिकल इस तरीके से जाएंगे इस, इस लहराते हुए, तो वो आपकी हो गई वेव। तो आप समझे radiation क्या है। तो उन्होंने बोला कि जो कोई भी electromagnetic radiation होता है तो वो दो तरीके से बिहेव करता है। पहला तो होता है भाई वेव के फॉर्म में, दूसरा होता है पार्टिकल के फॉर्म में। उन्होंने फिर दूसरा अपना एक रिजल्ट रखा कि जो experimental result regarding atomic spectra वो ये बताते हैं हमको। अब ये पहले समझो आप स्पेक्ट्रा क्या है। स्पेक्ट्रा मतलब ये है कि हमने एटॉमिक का क्या किया, उसको बिखेरा, उसको और जो है कई कई हिस्सों में जो है तोड़ा, और हमको ये मिला, क्या मिला, तो first we will discuss about the dual nature of electromagnetic radiation. Experimental result regarding atomic spectra will be discuss in section 2.4 में आपको बताए गए हैं क्या क्या है, वो आगे हम पढ़ेंगे उनको। तो अभी बिल्कुल टेंशन मत लेना बच्चों की क्या है सर आप क्या क्या पढ़ाते जा रहे हो, हमको कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। देखो बच्चों chemistry कैसा है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, आपको एक बार में कुछ भी समझ नहीं आएगा। मैं पूरा आपको सेक्शन बाई सेक्शन पढ़ाऊंगा, उसके बाद आपको फिर सबको समझ आएगा। तो आप बिल्कुल पढ़ते जाइए, मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो है ना।
उसके बाद यदि नहीं आए तो फिर बिल्कुल आप पूछना मुझसे, कमेंट में पूछना, जहाँ आपको पूछना पूछ लेना, लेकिन अभी आप पढ़ो बिल्कुल, है ना। अब जरा हम देखते हैं सेक्शन टू पॉइंट आपका थ्री पॉइंट वन क्या है आपका wave nature of electromagnetic radiation के बारे में, है ना। तो इन दी मिड नाइनटीन सेंचुरी, मतलब कि मध्य जो है आपकी उन्नीसवीं शताब्दी में, physicist actively studied absorption and emission of radiation by heating heated object. तो बच्चों आपके क्या था कि मध्य में उन्नीस जो शताब्दी चल रही थी उसमें कुछ फिजिसिस्ट थे हमारे, उन्होंने स्टडी किया कि जो एक वेव होती है या फिर जो आपका एक radiation होता है वो क्या करता है, ऑब्जर्व करता है और एमिशन करता है जब उसको एक किसी ऑब्जेक्ट को हीट करते हैं। अब अपने आप एक एग्जांपल समझो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कोई एक कोई भी आपका क्या है मेटल है, उसको क्या मैं क्या करता हूँ, आपको कोई बर्नर वगैरह लेके उसको बहुत हीट करता हूँ, है ना। हीट होने पे आप देखोगे कि लाल होने लगेगा बिल्कुल, है ना, कुछ इस तरीके से बिल्कुल ही लाल होगा। अब जब ये बिल्कुल रेड हो जाएगा, हॉट रेड है, समझ रहे हो, आयरन, आयरन जब एकदम रेड होता है तो उसमें आप देखते हो तो वो क्या करता है, कुछ ना कुछ radiation अपने ओर से निकालता है। तो वही जो radiation निकलती उन्होंने देखी जब ये हीट होता है, तो उन्होंने ये देखा कि भाई इसको जब मैं कुछ radiation दे रहा हूँ तभी तो ये हीट हो रहा है, और हीट होने के बाद कुछ ये अपना एमिशन भी कर रहा है। तो ये उन्होंने ऑब्जर्व किया। तो ये क्या था क्या नहीं था, उनको आगे उन्होंने देखा कि these are called a thermal radiation, और जो यहाँ पे जो हीट्स वगैरह निकल रही हैं या radiation वगैरह निकल रही हैं वो क्या है, हमारी थर्मल radiation है बच्चों, है ना। तो यहाँ से ये आपकी जो मैंने रेस वगैरह बताई आपको या radiation बताई वो हमारी थर्मल रेडिएशंस हैं। और they try to find out what the thermal radiation is made. तो उन्होंने फिर आगे देखा यार कि भाई जो ये radiation निकल रही हैं वो किस तरीके से निकल रही हैं, क्यों निकल रही हैं, क्या उनका मतलब है, कैसे बन रही हैं। तो ये उनके मन में कुछ प्रश्न आए। और it is now a well known fact that thermal radiation consist of electromagnetic wave of various frequencies of wavelength. तो बच्चों अब जो है जाके साइंटिस्टों ने ये बिल्कुल प्रूफ कर लिया है, ये पता कर लिया है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव्स होती हैं वो वेरियस जो वेरियस frequency पे और wavelength पे होती हैं। अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ नहीं आ रहा होगा यार कि frequency क्या है, wavelength क्या है, ये किस सर क्या बोलते जा रहे हैं। तो आपको मैं पहले frequency बता देता हूँ और wavelength बता देता हूँ क्या होती है। frequency मतलब होती है बच्चों की जो वेव आपकी एक सेकंड में जो पास करती है उसको हम frequency बोलते हैं। और wavelength मतलब होती है बच्चों की ये जो आपको ये रे दिख रही है पूरी, तो इस रे की जो है यहाँ से लेके यहाँ तक की ये थोड़ा सा ये ज़्यादा बड़ा बन गया, उसको डिलीट करना पड़ेगा। तो यहाँ से आपका जो है इस पॉइंट से आपके इस पॉइंट तक जो आपका ये आया है लेंथ, वो ही wavelength होती है। अब समझे आप, तो ये इन्होंने ये बोला।
उसके अलावा इन्होंने बताया कि it is based on a number of modern concept, और ये सब कुछ बेस किस पे था, एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट पे था, which were unknown in the mid nineteen century, और जो कि मिड नाइनटीन सेंचुरी में अननोन था, उसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। First active study of thermal radiation loss occurred in the 1850 and the theory of electromagnetic wave. और बच्चों जाके आपका कहाँ 1850 में जो है इस थ्योरी को जन्म लिया, जो कि थी electromagnetic wave, and the emission of the such wave by the accelerating जो है चार्ज पार्टिकल वॉज डेवलप। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, इन दी अर्ली जो है आपका 1870 बाई जेम्स क्लार्क जो है मैक्सवेल। तो मैक्सवेल का आप नाम बहुत सुनोगे आप क्लास ट्वेल्थ में भी, क्लास इलेवेंथ में भी। तो इन्होंने क्या किया कि 1870 में कुछ ऐसी जो है ऑब्जर्वेशन निकाली जिसमें इन्होंने एक किस तरह से थर्मल जब हम करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को गर्म करते हैं उसमें जो radiation निकलती है वो क्यों निकलती हैं, क्या ऐसा क्या होता है, ये सब इन्होंने पता किया। और विच वॉज एक्सपेरिमेंटली इन्होंने कंफर्म किया later by the Heinrich Hertz. तो Hertz के ही नाम पे आप जानते हो frequency को हम जो है करते हैं, और उन्होंने बताया। और here we will learn some fact about electromagnetic radiation. तो चलिए ज़रा पढ़ते हैं electromagnetic radiation के बारे में कुछ फैक्ट, है ना। और मुझे पता है बच्चों कि अभी भी आपको कुछ ना कुछ थोड़ा सा जो है डाउट सा रह रहा होगा मन में, यार कि सर ने क्या क्या पढ़ा दिया क्या नहीं पढ़ा दिया। बच्चों मैं समझ रहा हूँ ये आपकी जो है Ncert गलती है, वो मेरी गलती नहीं, क्योंकि Ncert में कुछ इस तरीके से रहता है कि आपको जो है वो एक बार में पूरा पूरा नहीं बताते। आप जब इस पूरा सेक्शन पढ़ लोगे एंड, एंड तक तो आपको बिल्कुल सब समझ आ जाएगा, ज़रा आपको पढ़ना पड़ेगा पूरा। तो जेम्स मैक्सवेल जो थे उन्होंने 1817 में was the first to give the comprehensive explanation about the interaction between the charge bodies and the behaviour of electrical and magnetic field on a macroscopic level. तो जेम्स मैक्सवेल ने क्या किया बच्चों, 1870 में वो पहले ऐसे थे, उन्होंने कंप्रहेंसिव एक्सप्लेनेशन दी किसके बारे में कि इंटरेक्शन कैसे होता कोई भी चार्ज बॉडी के जो है बिहेवियर में ऑफ इलेक्ट्रिकल है, है ना, और जो उसके मैग्नेटिक फील्ड में है ना, तो उन्होंने बताया। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपकी इलेक्ट्रिक जो फील्ड होती हैं या फिर इलेक्ट्रिक बिहेवियर है और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किस तरह से आपस में लिंक करते हैं, ये सब इन्होंने किसने बताया हमको, जेम्स मैक्सवेल ने बताया। तो अब से आपसे कोई भी पूछे भाई जेम्स मैक्सवेल या जेम्स मैक्सवेल ने क्या किया, क्या बताया इलेक्ट्रो जो है मैग्नेटिक के बारे में, तो उन्होंने ये बताया कि भाई रिलेशन बताई उन्होंने किसी भी इलेक्ट्रिकल फील्ड के बारे में और मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, तो वो हमको पढ़नी है। तो ही suggested that when electrical charge particle move under acceleration, तो कोई भी इलेक्ट्रिकल चार्ज पार्टिकल एक चलता है एक्सेलरेशन में, alternating electrical and magnetic field are produced and transmitted, और these field are transmitted in the form of the wave called a electromagnetic wave और electromagnetic radiation. तो बच्चों यहाँ से ये पूरा आपका पैराग्राफ जो है यहाँ से लेके यहाँ तक आपका समझ लो आप क्या लिखा है कि कोई भी जब पार्टिकल्स, एक चार्ज पार्टिकल एक मूव करता है एक्सेलेरेशन में, मतलब एक्सेलेरेशन तो आप समझ रहे हो, उतना तो आपको बेसिक बेसिक नॉलेज होगा। तो जब वो एक्सेलेरेशन से चलता है कोई भी चार्ज पार्टिकल, बिल्कुल एकदम प्रैक्टिकली लेना इसको, जब कोई चार्ज पार्टिकल चलता है एक एक्सेलेरेशन से तो उसके पास एक अल्टरनेटिंग इलेक्ट्रिकल और एक मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, ट्रांसमिटेड करता है, और यही फील्ड उसकी जो ट्रांसमिटेड होती है एक फॉर्म में किसके, वेव में, और उन्हीं को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation. आप समझे, आप पूरा समझ चुके होंगे मेरे ख्याल से। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ light in form of a, क्या लिखा है यहाँ पे कि लाइट जो है एक फॉर्म है किसका, radiation का, एक known from the earlier days and the speculation जो है about its nature dates back to remote ancient time. देखो बच्चों, लाइट को लेके बहुत सारा लफड़ा है भाई कि लाइट जो है क्या, वेव है, radiation है, क्या है क्या नहीं है। तो लाइट के बारे में बहुत जो है साइंटिस्टों का विवाद चलता रहता है कि लाइट को अभी तक ये निश्चित नहीं बता पाए यार कि ये पार्टिकल है या वेव है। तो लाइट क्या है, is a form of a radiation है, is known from the earlier days. तो पहले के समय में लाइट को radiation माना जाता था एंड एक्सप्लेनेशन की जाती थी, कल्पना की जाती थी about its nature dates back to remote ancient time. In earlier days Newton's light was suppose to be a made of particle. Newton's ने कहा कि भाई जो लाइट बनी है वो किससे बनी है, पार्टिकल से बनी है, जिसको उन्होंने बोला कार्पस्कुल से बोला है ना, उनको नाम दिया इन्होंने एक अच्छा सा ये। और it was only in the nineteen century when wave nature of light was stabilise. और नाइनटीन्थ में ही जाके क्या हुआ आपका वेव नेचर जो है लाइट का स्टेबलाइज हुआ है ना। तो उन्होंने क्या कहा था पार्टिकल से, और नाइनटीन में कह दिया यार वेव से, तो फिर वो गड़बड़ा गया मामला लाइट के बारे में। तो Maxwell was again the first to reveal that light waves are associated with the oscillating electrical and magnetic characters. तो बच्चों फिर मैक्सवेल ने एक और हमारा मसला सुलझाया और उन्होंने बताया भैया मेरे ज़्यादा कंफ्यूज मत हो कि जो लाइट होती है, देखो सब कंफ्यूज हो रहे थे, सारे साइंटिस्ट पगला रहे थे यार कि लाइट को हम देखें आए, इलेक्ट्रिक जो है हम वेव बोलें या फिर पार्टिकल बोलें। तो मैक्सवेल ने फिर अच्छे समझाया भैया कि क्या करो आप, उसको एक क्या दे दो, नई टर्म से जोड़ दो। कैसे जोड़ दो उसको, तुम इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक कैरेक्टर के भेद पे देखो। तो उन्होंने बोला भैया कि जो लाइट चलती है आपकी वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड पे ही चलती है। कैसे? यदि लाइट आपकी जो है हम बोलते हैं, ये देखो ल-, ल-, लाल जो रेड कलर में है वो इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड यदि कुछ इस तरह से जा रही होगी, कुछ नीचे की ओर जा रही होगी, तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड उसके परपेंडिकुलर इस दिशा में जा रही होगी। इन्होंने मैक्सवेल ने बोला है ना, समझना इस बात को। तो इन्होंने ये कहा कि जो electric and magnetic field component of electromagnetic wave और these component have the same wavelength, frequency, speed and the amplitude, but they have a vibrate in a two mutually perpendicular planes. तो ये परपेंडिकुलर होती हुई जा रही होंगी।
Although electromagnetic wave motion is a complex in nature. अब जो है भैया इन्होंने सीधा सीधा बता दिया, लेकिन फिर भी ये बहुत कॉम्प्लेक्स होता है बच्चों। आप इसको रियल में जो है अब जब इसको एक्सपेरिमेंट करोगे तो आप समझ जाओगे कितना कठिन होता है, ये कॉम्प्लेक्स होता है। और we will consider here only a few simple property, लेकिन हम इसकी कुछ ही कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे। पहली पहली जरा मैं बताता हूँ आपको क्या है। The oscillating electrical and magnetic field produce by oscillating charge particles जो होंगी आपकी, वो क्या होंगी यहाँ से, are perpendicular to each other. और यही मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, और इसी पे सब मसला टिका हुआ है ना। हमेशा याद रखना बच्चों, जो इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक फील्ड होती हैं, किसी भी जब लाइट को आप करते हो, जैसे मान के चलो, रुक जाओ मैं आपको एक एग्जांपल से बताता हूँ। जैसे आपके पास एक टॉर्च है, ये लो भैया जी टॉर्च बना देता हूँ मैं आपके लिए। ये आपकी क्या है, एक टॉर्च है भैया, ये लो। जब भी टॉर्च से ऐसे करके लाइट निकलती है तो यहाँ पे क्या होता है कि इस तरह से आपकी तो निकलती है, ये आपकी कौन इलेक्ट्रिकल वेव हो गई। वहीं पे कुछ इसके ही कुछ परपेंडिकुलर में, आपको समझना, इसको मैं आपको थ्री डी में नहीं बता पाऊंगा, तो ये समझो ये वाली कौन सी थी, इसको रुक जाओ मैं कलर दूसरा लेता हूँ फिर आपको समझ आएगा। इस वाले को हम रेड ले लेते हैं ना, तो ये मैं रेड ले लेता हूँ, इसको खुल जा भैया, हाँ खुल गया। तो इसको हम रेड ले लेते हैं। अब देखो ज़रा, तो ये रेड वाली आप समझना ये निकल रही है कैसे आपकी परपेंडिकुलर, ये परपेंडिकुलर निकली। तो उन्होंने ये बताया कि जब हम किसी लाइट को या टॉर्च को ऑन करते हैं तो जो उसमें से जो radiation निकलती है तो वो उसमें क्या होती है, दो तरह का कंपोनेंट होता है, एक होता है इलेक्ट्रिकल, एक होता है मैग्नेटिक। इलेक्ट्रिकल वाली भाई कुछ इस तरीके से चलती है, मैग्नेटिक वाली कुछ इस तरीके से चलती है, और दोनों आपस में परपेंडिकुलर होती है। बात खत्म यहाँ पे, है ना, सीधा समझ लो। तो यहाँ से जो भैया जो परपेंडिकुलर होती हैं एक दूसरे के, और both are perpendicular to the direction of propagation, और हमेशा ही वो परपेंडिकुलर रहती है किसके, उस डायरेक्शन जहाँ पे से वो प्रोपोगेशन कर रही है वेव का। और simplified picture of the electromagnetic wave जो आपकी सोन बता दी मैंने 2.6 में। जरा एक और रिजल्ट देखो क्या लिखा आपका, अनलाइक, अनलाइक मतलब समझते हो क्या होता है, जरा इसको समझ लो। अनलाइक मतलब हम बोलते हैं कि भैया उसके जैसे नहीं, किसके जैसे नहीं, साउंड के जैसे, जो साउंड वेव होती है उसके जैसे नहीं जो है आपकी wave produce in a water, electromagnetic wave do not require medium and can not can move in a vacuum. तो जिस तरह से साउंड वेव को एक मीडियम चाहिए होता है अपना वेव को प्रोड्यूस करने के लिए, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है, ये बिल्कुल सीधी वैक्यूम में निकल लेती है। इसीलिए तो सन से आपकी अर्थ तक पे जो है रोशनी आ पाती है भैया मेरे, वहाँ पे कौन सा मीडियम होता है, समझे आप। तो इसके कारण यहाँ पे साउंड वेव जो होती हैं उसको मीडियम चाहिए होता है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं होती, सीधी निकल लेती है दर्राते है ना।
थर्ड पॉइंट जरा सा थोड़ा लेंथी है लेकिन समझ आ जाएगा आपको, जरा पढ़ते हैं इसको। तो भैया it is now well establish that there many type of electro electromagnetic radiation. इस समय हमारे पास कई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation आ चुके हैं which differ from one another in the wavelength, जो कि आपकी wavelength में डिफर करते हैं। और ये आपने पढ़ा होगा और एक चार्ट बताऊंगा उससे आप अच्छे समझ जाओगे। और frequency में डिफर करते हैं। और these constitute what is called electromagnetic spectrum, तो उसी को हम स्पेक्ट्रम बोलते हैं, जो कि आपको मैं बताऊंगा कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किस किस तरह से बटी हुई है, जैसे अल्फा गामा बीटा ये सब कुछ है ना। तो different region of the spectrum are identified by the different name, उनको हमने डिफरेंट डिफरेंट नेम दिए हैं। और सम एग्जांपल आ रहा है जैसे कि radio frequency region around ten the power six hertz होता है, यूज्ड फॉर ब्रॉडकास्टिंग जो है माइक्रोवेव है ना। तो जो भी आपका रेडियो में ब्रॉडकास्टिंग होती है वो आपकी ten the power six hard hertz frequency पे होती है, और जो कि एक रेडियो frequency है या रेडियो वेव है, है ना। माइक्रोवेव में जो होती है आपकी, देखो वेव ही लिखा है यहाँ पे यार, तो माइक्रोवेव जो माइक्रोवेव आप करते हो ना यूज़, तो उसमें क्या होता है, तो microwave region around ten the power ten hertz इसका नाम होता है आपका, साइंटिस्ट के नाम पे दिया गया है, इसका मतलब frequency की यूनिट है ये। यूज्ड फॉर रडार, जो रडार आपके लगे होते हैं उनमें यूज़ होता है। इंफ्रारेड रीजन जो कि around ten power thirteen hertz होता है, यूज फॉर हीटिंग, हीटिंग के लिए यूज़ करा जाता है। और यहाँ पे अल्ट्रा वायलेट रीजन जो कि around the ten power sixteen hertz a component of the sun radiation, जिसको कि हम ओजोन लेयर से जो है प्रोटेक्ट करते हैं, ये समझे आप। और the small portion around ten power fifteen hertz is what is the ordinary called visible light, और जो कि हम देख पाते हैं वो होती है आपकी टेन दी पावर फिफ्टीन। यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि हम कौन से जो है रीजन पे देख पाते हैं भैया, तो वो ten the power fifteen hertz पे देख पाते हैं। और it is only this part which our eyes can see, और जो कि ये पार्ट हमारा आइज देख पाती है और डिटेक्ट कर पाती है। Special instrument are required to detect non visible radiation. तो जरा इसका बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो आप और इसको समझा देता हूँ मैं क्या क्या है। देखिए यहाँ से आपकी ये गामा रेस है जो कि आपकी टेन दी पावर ट्वेंटी फोर पे होती हैं, अलग अलग इनके यूज़ हैं आपके, है ना। तो यहाँ से आपकी क्या होती हैं, जो ये आप देख पा रहे हो, ये हम देख पाते हैं, ये वाला रीजन जो है आपका ये देख पाते हैं सिर्फ आपका, जो कि चार सौ, पाँच सौ, छः सौ ऐसे करके आपका wavelength में बटा हुआ है। और ये नीचे दी गई हैं आपकी कुछ wavelength हैं और ऊपर दी गई हुई frequency हैं। तो जिस तरह से आपकी क्या होती हैं <clears throat> wavelength आप frequency जैसे जैसे बढ़ती है आपकी, उसी तरीके से आपकी wavelength घटती जाती है भैया जी मेरे, है ना। तो ये दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल दोनों के, जैसे frequency बढ़ाओगे wavelength घटेगी, ये आप समझ लेना। और इतना भी कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड नहीं है बिल्कुल भी। यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया, पॉइंट दिया, वो जरा और पढ़ा देता हूँ। The other commonly used quantity specially spectroscopy is the wave number, जो कि आपको भी ऐसे करके होता है ये नोट, और is define as the number of wavelength जो कि पास हो जाए यूनिट लेंथ। तो एक यूनिट लेंथ में कितनी wavelength पास हो रही हैं उसको हम बोलते हैं कि आपका wavelength, और it is unit is reciprocal of the wavelength unit. और however commonly used unit is centimetre inverse not ऐसा यूनिट उसकी होती है, बस इसको कर देते हैं यूज़, है ना।
अब बच्चों जो क्वेश्चन वगैरह हैं वो मैंने आपसे पहले ही बोल चुका हूँ, मैं इनको बाद में लूँगा अलग से वीडियो में, वीडियो की लेंथ नहीं बढ़ाना चाहता, और आप चाहो तो जो है अलग सोर्स से भी इनको देख सकते हो। अब मैं आपको पढ़ाऊंगा बच्चों particles nature of electromagnetic radiation, जो कि प्लैंक्स कांस्टेंट है, और यहाँ पे एक और हमारा रह गया था वो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो यहाँ पे साथ हमारा एक पॉइंट रह गया, फोर्थ स्कोर जरा कर लेते हैं, चलिए ये स्कोर करते हैं। तो different kind of unit are use to represent जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के लिए होती है, और the radiation are characterised by the property namely frequency, जिसको कि हम वी से डिनोट करते हैं, एंड the wavelength जिसको कि लैम्डा से डिनोट करते हैं। The SI unit of the frequency जो होती है आपकी Hertz होती है, जिसको हम अपन एस जेड से करते हैं या एस इनवर्स से करते हैं, और आफ्टर the Heinrich Hertz के नाम पर रखा गया, और define as the number of waves and the pass given point of one second. तो यहाँ से इसकी डेफिनेशन है बच्चों कि एक सेकंड में कितनी वेव्स पास हो रही हैं और वो ही आपकी क्या होती है, वेव frequency होती है ना। wavelength क्या होती है, wavelength should have the unit of the length and as you know that that the SI unit of length is a metre, तो वो ही आपकी उसकी एसआई होती है। Since electromagnetic radiation consists of a different kind of wave over a much smaller wavelength, smaller unit are used, जो कि आपकी फिगर 2.7 में आपको बताई भी गई हैं। So the various जो है type of electromagnetic radiation will differ from one another wavelength and frequencies और in a vacuum all type of electromagnetic radiation regard of the wavelength। देखो समझ लो इस बात को जरा अच्छे से, एक वैक्यूम में सभी तरह के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation रिगार्डलेस जो है wavelength के ट्रेवल करती है सेम स्पीड पे, है ना। कोई सा भी वैक्यूम आप स्पेस ले आओ उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक radiation बिल्कुल एकदम सेम चलेगी। कितनी होगी वो आपकी three point into ten the power eight, जो कि स्पीड ऑफ लाइट भी होती है, इसको हम स्पीड लाइट बोलते हैं, and is given in the symbol C. और द frequency भी in the wavelength lambda, the velocity of the light आपके C is related to the equation 2.5 से आपकी करी गई है। ये आप इस ये यहाँ से ये आप नोट करिए और इसी पे न्यूमेरिकल आपके बनेंगे जो आपको प्रॉब्लम्स वगैरह दी गई हैं, है ना। C is equal to V lambda, बस और कुछ नहीं है बच्चों इस पूरे आपके सेक्शन में। तो अब हम आगे पढ़ेंगे आपका पार्टिकल नेचर जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, और प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी वगैरह पढ़ेंगे, और जो कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा पूरे इस चैप्टर में। क्वांटम से पाला पड़ेगा आपका अगले लेक्चर में। तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। All the very best guys.